मेरे दो बच्चे हैं, एक का नाम है चीची और एक का नाम है राजू। चीची तो पूरी कामचोर है, कुछ कह दो तो करती नहीं है। मेरा बेटा बहुत अच्छा है राजू, मेरी सारी बातें मानता है। मुझे तो बहुत खुशी होती है कि मैं राजू की माँ हूँ। इतने ही राजू भी आ जाता है। मम्मी मम्मी मम्मी। हाँ बेटा बता क्या हुआ है, बड़ा खुश लग रहा है। मम्मी मैं एक चीज़ लाया हूँ तुम्हारे लिए। अरे मेरा बेटा क्या लाया है मेरे लिए? देखो ये तो एक अंडा है। हाँ वो सामने वाली आंटी है ना, उनकी मुर्गी ने अंडा दिया था तो मैं अंडा चुरा लाया। अरे वाह, हम दोनों आमलेट बना के खाएंगे इसका। ये कहकर टोनी राजू से अंडा ले लेती है और रात को वह आमलेट बनाकर खाते हैं। देख कुछ सीख अपने भाई से, कितना अच्छा है, मेरे लिए अंडा भी लेकर आया। और एक तू है, कुछ करती ही नहीं, बस पढ़ाई कर लो पढ़ाई कर लो, कुछ सीख उससे। मम्मी वो कोई अच्छा काम नहीं करके आया है, वह चोरी करके आया है और चोरी करना बुरी बात होती है। हाँ अब ये मैडम जी तो हमें बताएंगी कि बुरी बात है चोरी करना या अच्छी बात। और हाँ मेरे बेटों को कुछ मत कहना, वो सही कर रहा है जो कर रहा है। मम्मी आप इसके प्यार में अंधी हो गई हैं, एक दिन आपको पछताना पड़ेगा। हाँ हाँ ठीक है, जा जाकर सो जा। बेटा तुझे कुछ चाहिए हो तो तू मुझे बता देना, ठीक है? नहीं मम्मी मैं चलता हूँ। इस तरह टोनी अपने बेटे राजू की गलतियों को नज़रअंदाज करती है। समय बीतता जाता है और राजू किसी ना किसी के घर से कुछ ना कुछ चुरा कर लेकर आता रहता है। देखो टोनी, अब तो हद हो गई है तुम्हारे बेटे से, कभी कुछ चुरा लेता है कभी कुछ चुरा लेता है। मेरी बेटी की कल शादी थी, उसने डायमंड का हार ही चुरा लिया। अब बताओ ये क्या सही बात है? अरे मेरे बेटे ने चुराया है डायमंड का हार? नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, मेरा बेटा तो बहुत ही ज़्यादा शरीफ है। अरे अरे ये शराफत का पर्दा हटाओ अपनी आंखों से, अपने बेटे को बुलाओ और उससे पूछो। राजू राजू, तुमने क्या डायमंड का हार चुराया है इनका? नहीं माँ, मैंने नहीं चुराया। देखा, मेरे बेटे ने नहीं चुराया, तुम मेरे बेटे पर झूठा नाम लगा रही हो, चलो जाओ यहाँ से। वह वहाँ से चली जाती है। बेटा तूने सच में कोई हार नहीं चुराया? अरे माँ चुराया है, मेरे पास ही है, तुम टेंशन ना लो, किसी को नहीं पता चलेगा। हाय मेरा बेटा कितना अच्छा है, कितने अच्छे से चोरी करता है। चल ठीक है। ऐसे ही समय बीतता है। एक दिन राजू के घर पर पुलिस आ जाती है। खोलो खोलो दरवाज़ा खोलो। अरे कौन आ गया? अरे दरवाज़ा खोलो। अरे आप लोग यहाँ क्या कर रहे हैं? तुम्हारा बेटा कहाँ है राजू? मेरा बेटा राजू? क्यों, क्या हुआ? अरे बताओ ना क्या बात है। अरे राजू को बुलाओ, राजू को, हमें तुमसे बात नहीं करनी है। अरे बताइए ना कि बात क्या है। तुम्हारे बेटे ने मर्डर किया है, एक चिड़िया को मार कर आया है तुम्हारा बेटा। अरे नहीं नहीं, मेरा बेटा बहुत अच्छा है, वो किसी का मर्डर नहीं कर सकता। अरे हटो यहाँ से।
पुलिस ज़बरदस्ती राजू को पकड़कर ले जाती है। राजू की माँ राजू से मिलने जेल में जाती है। <laughs> बेटा, तूने मर्डर कर दिया। <laughs> तुझे अपनी माँ का बिल्कुल ख्याल नहीं आया। <laughs> माँ, अगर मैंने उसका मर्डर किया है ना तो जितना उसका ज़िम्मेदार मैं हूँ, उतना तुम भी हो। जब पहली बार मैंने चोरी की थी, तभी तुमने मुझे नहीं रोका और वो अंडा बहुत शौक से खाया। अगर तूने मुझे उस टाइम चोरी करने से रोक लिया होता तो आज मैं इतना बड़ा खूनी नहीं बनता। तेरी वजह से मैं यहाँ पर हूँ। एक जंगल में चीची नाम की एक सुंदर चिड़िया रहा करती थी। वह बहुत सीधी और बहुत दयालु चिड़िया थी। जंगल के सभी पक्षी उसके पीछे उसे बेवकूफ़ और पागल जैसे नामों से पुकारा करते थे, परंतु चीची को इन सारी बातों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। एक दिन काला कौवा चीची के घर आता है।
अरे चीची बहन।
हाँ कालू भैया, बताइए क्या बात है?
चीची बहन, तुम्हें तो पता ही है ना, इस जंगल में सारे पक्षी मतलबी हैं, कोई किसी की मदद ही नहीं करना चाहता है।
हाँ, पर आप ये सब क्यों कह रहे हैं कालू भैया?
अरे चीची बहन, मुझे तुमसे एक मदद चाहिए थी, अगर तुम चाहो तो तुम मेरी मदद कर सकती हो।
मुझे कौन सी मदद करनी है आपकी?
अरे क्या बताऊं चिड़िया बहन, तुम्हें तो पता ही है बरसात का मौसम आ गया है और मेरा घर मेरा घर तो इतना कमज़ोर था कि पहली बरसात में ही टूट गया। इसीलिए मैं चाहता हूँ कि जब तक बरसात नहीं चली जाती तब तक तुम मुझे अपने घर में रहने दो। उसके बाद जैसे ही बरसात ख़त्म हो जाती है हम दोनों मिल कर के हमारा घोंसला बना लेंगे।
ठीक है कालू भैया, आप यहाँ पर रह सकते हैं जब तक बरसात का मौसम है। जब बरसात का मौसम चला जाएगा तो हम दोनों मिलकर आपका घोंसला बना देंगे। ये कहने के बाद कालू कौवा चीची चिड़िया के घर में ही रहने लगता है। वह कोई काम नहीं करता है, बस सारा दिन बैठकर खाता रहता है। चीची चिड़िया भी उससे किसी काम को नहीं कहती है। वह सोचती है कि मेहमान से क्या काम कराना। एक दिन चीची चिड़िया पानी पीने नदी के पास जाती है तो उसे कुछ आवाज़ सुनाई देती है। बचाओ बचाओ, मुझे बचाओ, आ, मुझे बचाओ। अरे ये आवाज़ कहाँ से आ रही है? चलो चलकर देखती हूँ। वह देखती है कि एक सुनहरी मछली झाड़ियों के बीच फंसी होती है। वह उस मछली को झाड़ियों से निकालती है और पानी में डाल देती है।
तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद चीची चिड़िया। चीची, आप, आपको मेरा नाम कैसे पता कि मेरा नाम चीची चिड़िया है? तुम यहाँ पर रोज़ पानी पीने आती हो और दाना देखने आती हो। मैं यहाँ पर हवा खाने आती हूँ, तभी मैं तुम्हें देखती हूँ। तुम वहाँ झाड़ियों में कैसे फंस गई थी? रात बरसात हुई थी तो पानी के बहाव से मैं उस झाड़ी में फंस गई थी, लेकिन तुमने मुझे वहाँ से निकालकर मेरी सहायता की है, जिसके लिए मैं तुम्हें धन्यवाद देती हूँ। तुम बहुत ज़्यादा दयालु और समझदार चिड़िया हो। नहीं, मैं समझदार नहीं हूँ। मुझे पता है जंगल के सभी पक्षी मेरे पीछे मुझे मूर्ख बोलते हैं, मुझे बेवकूफ़ बोलते हैं, पर मुझे इन सारी बातों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि मेरी मम्मी ने मुझसे कहा है कि कोई आपके बारे में कुछ भी कहे, हमें इसकी परवाह नहीं करनी चाहिए, हमें अपना कार्य करना चाहिए। वाह, तुम तो बहुत ही समझदार हो चीची। अगर तुम्हें कभी भी किसी चीज़ की ज़रूरत पड़े तो तुम मेरे पास आना। ठीक है सुनहरी मछली, अब मैं चलती हूँ। समय के साथ साथ बरसात का मौसम भी बीत जाता है। अब चीची चिड़िया काले कौवे से कहती है, काले कौवे भाई, आपने कहा था ना जैसे कि बरसात का मौसम बीत जाएगा तो हम मिलकर आपका घोंसला बनाएंगे। तो चलिए, बरसात का मौसम बीत चुका है, अब हम आपका घोंसला बनाते हैं।
मेरा घोंसला? ये घर छोड़ के मैं नहीं जाऊंगा, ये ही मेरा घर है, तू बना अपने लिए घोंसला।
ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? ये तो मेरा घर है, मैंने कितनी मेहनत से बनाया है। ये तेरा घर था, अब ये मेरा घर है। आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? वह चीची चिड़िया को धक्के मार के घर से बाहर निकालता है। उन दोनों की आवाज़ सुनकर जंगल के दूसरे पक्षी भी वहाँ इकट्ठे हो जाते हैं।
अरे कालू भाई, तुम क्या कर रहे हो? चीची को उसी के घर से निकाल रहे हो? ये चीची का घर नहीं है, मैंने इस घर के पैसे दिए हैं इसे बरसात से पहले। इसने मुझसे बरसात से पहले अपने घर के पैसे ले लिए हैं और अपना घर बेच दिया है। मैंने इसे तरस खा के इस घर में रहने दिया कि चलो बरसात निकल जाएगी तो ये चली जाएगी, लेकिन ये तो मेरे घर पर हक जताने लगी, मेरे घर से निकल ही नहीं रही है।
ये आप कैसी बातें कर रहे हैं कालू भैया, आपने कब मुझे पैसे दिए और मैंने कब अपना घर बेचा?
चीची चिड़िया, जब तुमने अपना घर बेच दिया है तो तुम्हें इस घर में नहीं रहना चाहिए। हमें तुमसे ऐसी उम्मीद नहीं थी।
बेचारी चीची चिड़िया कुछ नहीं कहती और नदी के पास आकर बैठ जाती है। वह रोने लगती है। उसकी आवाज़ सुनकर सुनहरी मछली उसके पास आती है। अरे चीची, तुम्हें क्या हुआ? तुम रो क्यों रही हो? <laughs>
रोऊं नहीं तो क्या करूं, मैं दयालु हूँ, मैं किसी पर भी बहुत जल्दी भरोसा कर लेती हूँ, इसीलिए पंछी मेरा फ़ायदा उठाते हैं, जैसे कालू भैया ने उठाया। उन्होंने मुझसे कहा कि वे बरसात तक मेरे घर में रहेंगे, उसके बाद उनका घोंसला बनाएंगे हम, लेकिन अब उन्होंने मेरा ही घर छीन लिया और मुझे घर से बाहर निकाल दिया।
तुम फिक्र मत करो, मैं तुम्हारे लिए इस बरगद के पेड़ पर घर बना देती हूँ। सुनहरी chidiya जादू से चीची chidiya के लिए घर बना देती है। चीची chidiya अब उस घर में रहने लगती है और वह जब चाहे अपनी दोस्त सुनहरी मछली से मिल लेती है।